हेलो, नमस्ते everyone. Let us continue with history set 2। Now as promised, जैसा मैंने आपको प्रॉमिस किया था, अगर आपके वीडियोस के ऊपर कमेंट्स आएंगे, आप अपनी प्रक-, प्रतिक्रिया मुझे देंगे, if you appreciate the videos, तो मैं सेट 2 ज़रूर बनाऊंगा। <clears throat> थोड़ा सा मुझे समय नहीं मिल पा रहा है क्योंकि बहुत सारे एग्ज़ाम्स आने वाले हैं और लगभग पूरे दिन मैं क्लासेस लेता हूँ इंस्टीट्यूट पर अपने, लेकिन उसके बाद भी आप लोगों का इतना सपोर्ट है, इतना ज़्यादा आपका इनकरेजमेंट मिलता है कि मुझे कोई ना कोई वीडियो हर रोज़ लगभग बनाने का वक्त कैसे भी मैं निकाल ही लेता हूँ। So let us present set 2। Now set 2 में मैंने ज़्यादातर कोशिश की है कि मैं medieval इंडिया के टॉपिक्स लूँ, medieval और मॉडर्न। पिछला वाला जो वीडियो था सेट 1, उसमें मैंने ज़्यादातर ancient इंडिया कवर किया था, I mean ancient history. और सबसे ज़्यादा जो आपको फोकस करना है वो करना है मॉडर्न इंडिया पे, फ्रीडम स्ट्रगल पर। उसके बाद medieval इंडिया, medieval history, और उसके बाद ancient history. तो ancient history में बस एक दो टॉपिक हैं जो जिन पे आपको फोकस करना है, जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन, जिसे सिंधु घाटी सभ्यता भी बोलते हैं। और मिड-, medieval में आपको जो इम्पोर्टेंट किंगडम्स हैं उन पर फोकस करना है, और फ्रीडम स्ट्रगल पूरा इम्पोर्टेंट है, एक एक चीज़ इम्पोर्टेंट है। इनफैक्ट 15 से ज़्यादा वीडियोस history के हमारे चैनल पर अवेलेबल हैं, उनमें बहुत सारे मॉडर्न history पर भी हैं, जैसे partition of Bengal, important British viceroys. उन वीडियोस को आप ज़रूर चेक कीजिए। वीडियो चेक करने के लिए आपको प्लेलिस्ट पर क्लिक करना है। जब आप हमारे चैनल पर क्लिक करते हैं तो ऊपर एक प्लेलिस्ट का ऑप्शन आता है, प्लेलिस्ट में आप चले जाइए और प्लेलिस्ट में आप सिलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि ऐसे बहुत सारे वीडियोज़ हैं, लगभग 80-90 वीडियोज़ हैं, तो उसमें आपको ढूंढना थोड़ा सा कठिन होगा। सो स्टार्ट करते हैं। इनमें से जो वंश हुए, दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत के जो वंश हैं इन्हें सही क्रम में लगाना है कि पहले कौन सा वंश आया, फिर कौन सा आया, फिर कौन सा आया, इस तरह से। तो आपके चार ऑप्शन इसमें दिए हुए हैं। तुगलक वंश, जिसके बहुत बड़े-बड़े रूलर थे, जैसे मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, खिलजी जैसे अलाउद्दीन खिलजी, स्लेव डायनेस्टी जैसे बलबन, या लोधी जैसे इब्राहिम लोधी एटसेट्रा। तो इनमें सबसे पहले कौन सा वंश आया?
इस ये क्वेश्चन का, इस तरह के क्वेश्चन जब भी exam में आते हैं ये इतने आसान नहीं हैं, क्योंकि इनमें कंसेप्ट्स यूज होंगे। अब जैसे ये सवाल है, अगर आपने history थरोली नहीं पढ़ी और आपने सिर्फ फैक्चुअल history पढ़ी है तो आप ये सवाल अटेम्प्ट नहीं कर सकते, क्योंकि ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। इसके लिए आपको बहुत ही डीप knowledge चाहिए, बहुत ही गहरा अध्ययन चाहिए। और इसलिए मैं हमेशा स्टूडेंट्स को बोलता हूँ, जो भी टॉपिक पढ़ो इस तरह से पढ़ो कि आप किसी ऐसे पर्सन को समझा पाओ जिसको वो टॉपिक बिल्कुल नहीं आता। अगर आप मान लीजिए कोई टॉपिक पढ़ते हैं और चेक करना चाहते हैं कि वास्तव में आपने वो टॉपिक अच्छे से पढ़ा या नहीं, तो किसी घर में ऐसे आदमी को पकड़ लीजिए जिसको उस टॉपिक के बारे में कुछ भी नहीं पता हो और उसे समझाने की कोशिश कीजिए। जैसे फॉर एग्जांपल आप अपने पेरेंट्स को पकड़ सकते हैं, क्योंकि कई बार ये सब टॉपिक्स ऑफ कोर्स ज़्यादातर चांसेस यही हैं कि हमारे पेरेंट्स ने उतने नहीं पढ़े, और अगर पढ़े भी हैं तो बहुत समय हो गया है तो वो भूल गए होंगे। अगर आप कोई भी टॉपिक अगर उन्हें समझा सकें ढंग से, या किसी भी ऐसे पर्सन को समझा सकें जिसने वो टॉपिक नहीं पढ़ा है, तभी माना जाएगा कि आप, आपको वो टॉपिक अच्छे से आता है। तो ये सवाल का मैं जवाब दे देता हूँ आपको। सबसे पहले आया गुलाम वंश यानी स्लेव डायनेस्टी, फिर आया खिलजी वंश, अलाउद्दीन खिलजी जैसे इस तरह के रूलर थे, फिर तुगलक वंश और फिर लोधी वंश। तो इसको आप इस तरह से याद रख सकते हैं, एस के टी एल, या अपना कोई भी आप फॉर्मूला बना सकते हैं, जैसे एस के से शाहरुख खान या कुछ भी इस तरह से आपको जो भी कन्वीनियंट तरीका लगे, आप सिनोनिम या कोई आप होमोनिम या जो भी आपको ठीक लगे आप इसमें एक्रोनिम बना सकते हैं। सो आंसर है सी। अगला सवाल, विजयनगर एम्पायर, ये साउथ इंडिया की बात हो रही है, विजयनगर एम्पायर, उसमें से which among the following towns या cities of Karnataka is most famous for monuments of Vijayanagar empire. Vijayanagar empire ये मैंने चार जगह दी हैं, चारों की चारों कर्नाटक में हैं। गुलबर्ग, आप जानते हैं गुलबर्ग में, अ, कम्युनल टेंशन्स भी रहते हैं हिंदू मुसलमानों के बीच। गुलबर्ग एक कर्नाटक की जगह है। अगेन बेलगांव, अगेन यहाँ पर भी हिंदू मुस्लिम टेंशन्स बहुत रहते हैं। कर्नाटक और महाराष्ट्र के बॉर्डर पर पड़ता है बेलगांव। गड़ग और हम्पी, इन चारों में से कौन सी ऐसी जगह है जहां पर आपको विजयनगर, विजयनगर वंश की इमारतें मिल जाएंगी? तो इसका आंसर है Hampi. Hampi is a very historical place and it has lot of monuments of Vijayanagar empire. South India के जो रूलर हैं उतने इंपॉर्टेंट नहीं हैं जितने नॉर्थ इंडिया के हैं, लेकिन साउथ इंडिया के बहुत सारे ऐसे वंश हैं जिनको पढ़ना ज़रूरी है, जैसे चोला वंश, पांड्या वंश, अ, इस तरह के बहुत सारे वंश हैं। कम से कम चार या पांच वंश तो ज़रूर हैं। तो जैसे जैसे मैं ये वीडियो में आगे उनको कवर ज़रूर करूँगा। चौरी चौरा, चौरी चौरा का जो कांड हुआ उसके बाद गांधी जी ने कौन सी मूवमेंट को विड्रॉ कर लिया? नाउ चौरी चौरा इंसिडेंट क्या था ये आपको पता ही होगा। इसमें कुछ भारतीय क्रांतिकारियों ने, या ये कहिए कुछ, अ, भीड़ ने, गुस्साई हुई भीड़ ने Police स्टेशन को जला दिया था, और उस Police स्टेशन में जलने से लोग मारे गए थे, जिनमें ब्रिटिशर्स भी थे।
चौरी चौरा इंसिडेंट के बाद गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिया था। सो ये आपको बहुत ही एक अच्छा क्वेश्चन है और अक्सर पूछा भी जाता है। इल्तुतमिश राजा, इल्तुतमिश का नाम आपने कहाँ सुना है बताइए। देखिए, इल्तुतमिश राजा वो था जिसने कुतुब मीनार बनवाया। कुतुब मीनार बनवाने का जो काम था वो शुरू करवा दिया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, कुतुबुद्दीन ऐबक, लेकिन उसको पूरा करवाया इल्तुतमिश राजा ने। तो इल्तुतमिश राजा ने 175 ग्राम का एक सिक्का शुरू किया। बहुत हैवी सिक्का होता है 175 ग्राम, लगभग पौने दो सौ ग्राम। इतना बड़ा सिक्का जो इन्होंने शुरू किया वो कौन सी धातु का बना था? ये मेरे ख्याल से काफ़ी टफ क्वेश्चन है, बहुत ही डीप है, तो याद रख लीजिए बस ये सिक्का था चांदी का, सिल्वर। औरंगजेब, औरंगजेब इनमें से कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाता था? तबला, वीणा, मृदंग या पखवाज? नाउ औरंगजेब आप जानते हैं इस, इनको बहुत ज़्यादा पसंद नहीं किया जाता क्योंकि ये सेक्युलर नहीं थे। इन्होंने बहुत सारी हिंदू इमारतें तोड़ी, हिंदू मंदिर तोड़े और ज़बरदस्ती इस्लाम धर्म एक तरह से भारत पर थोपा। इन्होंने बहुत सारे इस्लामिक लॉज को कोडिफाई किया और, अ, ऐसा माना जाता है कि इन एक ये भी कोशिश हो रही है कि हिस्ट्री से इनकी जगह मिटा दी जाए। आपने ये भी सुना होगा औरंगज़ेब रोड का नाम पलट के अब A P J Abdul Kalam road कर दिया गया है। मेरे हिसाब से ये एक बहुत अच्छा निर्णय नहीं कहूँगा मैं सरकार का, क्योंकि हमारा जो इतिहास है, हमें हमारा इतिहास दोनों तरह के लोगों से बना है, बुरे लोगों से भी, अच्छे लोगों से भी, और बुरे लोगों का भी इतिहास में उतना ही स्थान है जितना कि अच्छे लोगों का। तो हमें इस तरह से हिस्ट्री मिटानी नहीं चाहिए। और औरंगज़ेब ने, औरंगज़ेब जो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट बहुत अच्छा बजाता था उसका नाम है वीणा। तो औरंगज़ेब वीणा बहुत अच्छा बजाता था। अगला सवाल, कौन से मुस्लिम स्कॉलर, स्कॉलर बोल, बोलते हैं किसी विद्वान आदमी को, तो कौन से ऐसे मुस्लिम विद्वान आदमी थे जो भारत आए जब गजनी का राज था? महमूद ऑफ गजनी। नाउ ये गजनी जो थे ये बहुत बड़े रूलर थे, महमूद गजनी, और इनके टाइम पे भारत आए अल बरोनी। ये नाम आप याद रखना, अल बरोनी, और ये मुस्लिम स्कॉलर थे जो गजनी के टाइम पे भारत आए।
कुशीनगर, कुशीनगर जो था, कुशीनगर में बुद्ध भगवान को परिनिर्वाण, निर्वाण मोक्ष मिल गया। ये भारत के पुराने कौन से प्रोविंस का हिस्सा था? बेसि-, बेसिकली क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं कि कुशीनगर जहां पे भगवान बुद्ध को मोक्ष मिल गया, निर्वाण मिल गया, परिनिर्वाण, ये कहाँ था? क्या ये अंग में था या मगध में था या मल या वत्स? सो ये जिस प्रोविंस का हिस्सा था वो था मल, यानी C is the answer. Akbarnama, Akbarnama Akbar के ऊपर बहुत ही फेमस किताब है। ये कौन सी भाषा में लिखी गई थी? तुर्की, टर्किश, पर्शियन, अरबी, अरबी या उर्दू? तो ये लिखी गई थी पर्शियन भाषा में, जो कि कोर्ट लैंग्वेज भी हुआ करती थी। कबीर जो थे, कबीर महान संत, आपने ज़रूर इसमें वैदिक पीरियड, अ, ज़रूर पढ़ना आप, इसमें हिस्ट्री में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और भक्ति मूवमेंट, अ, ये सब आपको ज़रूर पढ़ना है। भक्ति मूवमेंट से कौन-कौन से कवि या कौन-कौन से सेंट मिस्टिक्स एसोसिएटेड थे। नाउ कबीर कौन से संत के शिष्य थे? Kabir was a disciple of which saint, यानी कबीर के गुरु कौन थे? गुरु रविदास, गुरु रामानंद, गुरु जयदेव या गुरु सुखानंद? कबीर जी के गुरु थे गुरु रामानंद। अगला सवाल, किस संत का जो नाम था, बचपन का नाम, वो था गदाधर चट्टोपाध्याय। गदाधर चट्टोपाध्याय, क्या ये नाम स्वामी विवेकानंद का था, रामकृष्ण परमहंस का था, श्री औरबिंदो या स्वामी प्रभुपाद? ओके, स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम था नरेंद्र और रामकृष्ण परमहंस का बचपन का नाम था गदाधर चट्टोपाध्याय, यानी आंसर है बी। स्वामी प्रभुपाद इस्कॉन के संस्थापक हैं। इस्कॉन यानी ये जो आप कृष्ण के मंदिर देखते हैं इस्कॉन के, इसके फाउंडर हैं स्वामी प्रभुपाद। इस्कॉन यानी international centre for Krishna consciousness. किस शहर में बहुत ही खास, बहुत ही प्रसिद्ध इमारत है, फेमस मॉन्यूमेंट, जिसका नाम है रूमी दरवाजा? रूमी एक बहुत ही बड़े संत हुए हैं, मिस्टिक हुए हैं, और रूमी की कविताएं अक्सर स्कूलों में भी पढ़ाई जाती हैं। तो रूमी दरवाजा कौन से शहर में है? ऑप्शन है बुलंदशहर, भोपाल, लखनऊ या मुर्शिदाबाद। तो ये है लखनऊ में। रूमी दरवाजा इज इन लखनऊ।
किस इमारत के दरवाजे को जब आप, इनमें से किस इमारत में जब आप घुसते हैं तो उसके दरवाजे को अलई दरवाजा बोला जाता है? कुतुब मीनार, जामा मस्जिद, हुमायूं का मकबरा या सफदरजंग का मकबरा? नाउ इनमें से कुतुब मीनार का जो गेट है उसे बोला जाता है अलई दरवाजा। दिल्ली में मेहरौली के पास है कुतुब मीनार और इसके दरवाजे को बोला जाता है अलई दरवाजा। तो दो दरवाजे हैं अलग-अलग, एक रूमी दरवाजा जो लखनऊ में है और अलई दरवाजा जो कुतुब मीनार का दरवाजा है। इनमें से कौन सा ऐसा शासक था जिसने ये कहा कि आप कोई भी त्योहार मेरी परमिशन के बिना नहीं मनाओगे और शादी करने के लिए भी परमिशन लेनी जरूरी है? इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, बलबन या फिरोज शाह तुगलक। Now festivities जो कोर्ट के बड़े मंत्री भी थे, सलाहकार थे, उन सबको भी परमिशन लेनी पड़ती थी। सो, ये था अलाउद्दीन खिलजी का फरमान। अलाउद्दीन खिलजी ने कहा था कि if you want to hold banquet और festivities and make marriage alliances then you should take the permission. Abdul Qadir Badauni, Naqib Khan और शेख सुल्तान ऑफ थानेश्वर, ये कौन से राजा के कोर्ट में थे? ये बहुत ही विद्वान थे। पहले मैं ये बता दूं, ये बहुत ही विद्वान थे। अब्दुल कादिर बदौनी भी, नकीब खान भी और शेख सुल्तान भी। कौन से राजा के कोर्ट में ये थे? क्या ये अकबर के कोर्ट में थे, जहांगीर, शाहजहां या औरंगजेब? सो ये तीनों थे अकबर के कोर्ट में। अकबर के कोर्ट में एक से एक विद्वान थे, जैसे टोडरमल था जो टैक्स सिस्टम, अ, को ओवरसी करता था, बीरबल थे, अबुल फजल थे। तो कभी भी आप नवरत्नों के बारे में ज़रूर पढ़ना अकबर के कोर्ट। इनमें से किस वंश के पीरियड में कौन से वंश का समय चल रहा था जब अर्थशास्त्र लिखा गया? अर्थशास्त्र लिखा था कौटिल्य ने, और कौटिल्य चंद्रगुप्त मौर्य के दरबारी थे, यानी चंद्रगुप्त मौर्य तो मौर्य वंश आंसर हो गया इसका। ये थोड़ा सा साधारण सा सवाल है, डायरेक्ट क्वेश्चन है ये। शिव भगवान का नटराज का स्टैचू तो आप जानते हैं, नटराज एक डांस भी होता है और नटराज एक स्टैचू भी है, एक तरह से खड़े होने का तरीका जो आप देखते हैं शिव भगवान का। तो नटराज की जो मूर्ति है और ये ब्रॉन्ज की बनी थी, तो ब्रॉन्ज की धातु की बनाई हुई, ब्रॉन्ज अलॉय की बनाई हुई भगवान शिव की नटराज की मूर्ति कौन से डायनेस्टी ने बनवाई, या ये समझ लीजिए किस डायनेस्टी के समय ये मूर्ति बनवाई गई? चोला वंश, चालुक्य वंश, पल्लव वंश या चेरा वंश? ये सारे ही साउथ इंडियन के किंगडम है। तो आंसर है चोला। चोलाज के समय में बनाई थी शिव भगवान की नटराज मूर्ति।
लिंगराज मंदिर कौन से राज्य में है? तो लिंगराज मंदिर है भुवनेश्वर में और भुवनेश्वर है उड़ीसा की राजधानी, सो आंसर है उड़ीसा। एक किताब लिखी गई थी इंडिका, ये इंडिका किताब किसने लिखी? नाउ इंडिका किताब ये ग्रीक पर्सन ने लिखी जो सेलुकस का राजदूत था भारत में, यानी मेगास्थनीज ने लिखी। सो डोंट फॉरगेट मेगास्थनीज, ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहा था 5 साल और सेलुकस ने इसे भेजा था भारत। इंडिका किताब में भारत का जिक्र है और इस किताब में यह भी मेगास्थनीज ने कहा कि भारत में एक भी गुलाम नहीं था। कौन से महान साइंटिस्ट या इकोनॉमिस्ट, फिलोसोफर, उन्होंने किताब लिखी कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो जो किताब लिखी गई है ये लिखी गई है कम्युनिज्म पे। आई होप आपको ये शब्द क्लियर हैं। कम्युनिज्म, सोशलिज्म, कैपिटलिज्म, ये बहुत तरह के हमारे इकोनॉमिक एनवायरनमेंट हैं, उनके नाम हैं। थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कम्युनिज्म क्या होता है। मान लीजिए कोई फैक्ट्री है, मान लीजिए कोई पर्सन है, वो जूता बनाता है घर में। तो मान लीजिए उसने 100 रुपये का जूता बनाया और इस जूते के ऊपर किसी बड़ी कंपनी ने, यानी मान लीजिए नाइकी, एडिडास, एक्शन, कोई भी मतलब जूतों की बड़ी कंपनी है, उसने अपना स्टिकर लगा दिया। अब इस जूते का जो दाम है 100 रुपये से बढ़ के हो जाएगा सीधा 1000 रुपये। और मान लीजिए 100 रुपये का जूता जिसने बनाया उसने कंपनी को बेचा 200 रुपये में, यानी कि उसने 100 रुपये का मुनाफा कमाया। पर कंपनी ने कितना मुनाफा कमाया? कंपनी ने उसे 1000 रुपये का बेच के 800 रुपये का मुनाफा कमाया। नाउ समय के साथ क्या होगा? समय के साथ जूता बनाने वाला कारीगर जो कि अपने घर में जूता बना रहा है, ये गरीब होता जाएगा और कंपनी अमीर होती जाएगी। तो कार्ल मार्क्स ने कहा एक ऐसा समय आएगा जब ये जो जूता बनाने वाला कारीगर है कंपनी के खिलाफ बगावत कर देगा, क्योंकि समय के साथ ये गरीब होता जाएगा और कंपनी अमीर होती जाएगी। तो इस तरह के जितने भी लोग हैं ये कंपनी को चलने नहीं देंगे, एक समय के बाद ये बगावत कर देंगे और तब ये फोर्स करेंगे, कंपनी पे दबाव डालेंगे कि कंपनी अपने शेयर इनके नाम कर दे। यानी एक कम्युनिटी, लोगों का पूरा ग्रुप मिलके एक कंपनी को ओन करेगा, यानी कि एक कम्युनिटी मिलकर कंपनी को ओन करेगी। कम्युनिटी से वर्ड बना कम्युनिज्म।
कम्युनिज्म का अर्थ है जब जितनी भी एक जगह पर सरकारी कंपनियां हैं उनको वहां के रहने वाले लोग मिलके ओन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए एक गांव में पच्चीस हज़ार लोग रहते हैं और वहां पे एक कंपनी है कोई, तो उस कंपनी का मालिक गांव का हर आदमी होगा, यानी कि पूरी एक कम्युनिटी मिलके उसे ओन करेगी। तो कार्ल मार्क्स ने ये दो तरह के लोग बताए थे इनकी नज़रों में। एक थे जो ग्रोइंग थे जिनको बोला था बुर्जुआजी, और दूसरे थे गरीब आदमी, वर्किंग क्लास यानी प्रोलेटेरिएट। और कम्युनिज कम्युनिज्म जब आया, कार्ल मार्क्स ने जब ये कंसेप्ट दिया तो पूरी दुनिया ने में इसका बोलबाला हुआ, बहुत सारी कंट्रीज़ ने ये ट्राई किया और ये कंसेप्ट समय के साथ फेल हो गया। जिस तरह सोशलिज्म फेल हो गया था वैसे ही कम्युनिज्म फेल हो गया, और आज ज़्यादातर कंट्रियां कैपिटलिज्म को अपना रही हैं, प्रॉफिट ड्रिवन है, इंडस्ट्री ड्रिवन है, free मार्केट है, लीजे फेयर इकोनॉमी को प्रेफर करती हैं। सो ये समय के साथ कुछ बदलाव देखा गया। अब सवाल ये है कि कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो किसने लिखी, तो आंसर है कार्ल मार्क्स। और कार्ल मार्क्स ने एक किताब और लिखी थी, ये भी पूछी जा सकती है, दास कैपिटल। जैनियों के, जैन धर्म के सबसे पहले तीर्थंकर कौन थे? ऋषभदेव, पार्श्वनाथ, नेमिनाथ या संभवनाथ? तो जैन धर्म के सबसे पहले तीर्थंकर तीर्थंकर थे ऋष भगवान Rishabhdev. Don't forget this name, Rishabhdev. Parshvanath, ये इनके नाम पे एक बहुत बड़ा धाम भी है छोटा नागपुर प्लेट्यू में, झारखंड पश्चिम बंगाल के पास, और ये भी एक महान तीर्थंकर हुए हैं। ये सारे तीर्थंकरों के नाम हैं। मौर्य वंश का जो आखिरी राजा था उसका नाम था बृहदरथ। अगेन सवाल पे ध्यान देना है, ये मौर्य वंश का शासक है, मुगल वंश का नहीं है। मुगल वंश का जो आखिरी शासक था वो था बहादुर शाह जफर। यहां मैं बात कर रहा हूं मौर्य वंश की। तो मौर्य वंश का जो आखिरी शासक था बृहदरथ, उसकी हत्या किसने की? तो उसकी हत्या की थी पुष्यमित्र शुंग ने। शुंग वंश के थे ये, शुंग वंश, तो इनकी हत्या की पुष्यमित्र शुंग। कौन सा पुर्तगाली वाइसरॉय भारत आया और उसने एक पॉलिसी स्टार्ट की, blue water policy. Blue water policy follow करने वाला कौन सा पुर्तगाली वाइसरॉय भारत आया? Now Alfonso de Albuquerque, Francisco Almeida, Diogo Lopes de Sequeira या Vasco da Gama. Vasco da Gama तो पहला भारतीय, पहला पुर्तगाली था जो भारत आया कालीकट में।
Blue water policy follow करने वाला, और सवाल पे ये शब्द इंपॉर्टेंट है, वाइसरॉय, तो आंसर है Francisco de Almeida. Francisco de Almeida followed blue water policy in India. ये एक डायरेक्ट क्वेश्चन है। प्रिंटिंग प्रेस कौन से देश ने, कौन से फॉरेन कंट्री ने सबसे पहले भारत में प्रिंटिंग प्रेस डाली? ब्रिटिशर्स, पुर्तगालियों ने, डच यानी हॉलैंड के रहने वाले लोगों ने, या फ्रांस के लोग रहने वाले लोगों ने यानी फ्रेंच। तो सबसे पहली प्रिंटिंग प्रेस भारत में शुरू की पुर्तगालियों ने, और सबसे पहले बिजनेस भी शुरू किया भारत में पुर्तगालियों ने। भारत में जो पहली फैक्ट्री डच यानी हॉलैंड के रहने वाले लोगों ने लगाई वो कौन सी जगह पे लगाई? क्या वो सूरत में लगाई, मछलीपट्टनम या मखालीपट्टनम, इसको जैसे भी प्रोनाउंस करना चाहें आप, या नागपट्टनम या पुलिकट? तो सबसे पहली फैक्ट्री डच ने लगाई मखालीपट्टनम में। दक्षिणेश्वर का संत किसे कहा जाता है? दक्षिणेश्वर, दक्षिणेश्वर, दक्षिणेश्वर का संत कहा जाता है रामकृष्ण परमहंस। रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद के गुरु थे और इनकी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इसके ऊपर किताब भी है जिसका नाम है द गॉस्पल्स ऑफ परमहंस। आपको ये किताब कहीं से भी मिल सकती है और मैं ज़रूर आपको रेकमेंड करूंगा ये किताब। आप चाहें तो रामकृष्ण मिशन आश्रम मार्ग दिल्ली जा सकते हैं, जहाँ पर इनका आश्रम है, वहाँ पे आपको बड़ी कम दामों में ये मिल जाएगी। और स्वामी विवेकानंद के ऊपर अगर आपको कोई बुक पढ़नी है तो आप पढ़ सकते हैं the complete works of Swami Vivekananda, इसके सात आठ वॉल्यूम्स में ये अवेलेबल है। स्वामी दयानंद सरस्वती, ये भी बहुत आ, महान आ, स्वामी अपने समय के, इनके इनके ऊपर भी आ, बहुत सारी बुक्स हैं, वो आप ले ले सकते हैं। संत तुकाराम भी बहुत महान संत, इनके ऊपर एक क्वेश्चन भी आएगा आगे इसी वीडियो के अंदर, तो इनके नाम सबके आपको पता होने चाहिए। अट्ठारह सौ सत्तावन की जंग में बहुत सारे महान स्वतंत्रता सेनानियों ने अपनी शहादत दी, जैसे रानी लक्ष्मीबाई, नाना साहेब। तो नाना साहेब जो थे ये कहाँ के थे? नाना साहेब ग्वालियर, मेरठ, कानपुर या लखनऊ? नाना साहेब थे कानपुर के। कानपुर यूपी में है आज। In which among of the following territories Marco Polo had travels in the last decade of the thirteen century in India? Marco Polo नाम का विदेशी भारत में तेरहवीं सदी में आया। उस वक्त भारत में किसका शासन था, किसकी टेरिटरी में ये आया? चोला, पांड्या, मदुरई सल्तनत या चेराज? अगेन ये चारों साउथ इंडिया के किंगडम है, साउथ इंडिया के वंश हैं, दक्षिण भारत के वंश हैं। तो मार्को पोलो आया जिस वक्त हम भारत, उस वक्त था पांड्याज का राज। He came in the territory of the Pandyas.
इनमें से किसके वंश को बोला जाता है मुल्क एक खादिम? मैसूर सल्तनत, मदुरई सल्तनत, मराठा साम्राज्य या बीजापुर साम्राज्य? मुल्क ए खादिम एक और नाम है मराठा किंगडम का। मराठा किंगडम में बहुत ही बड़े बड़े रूलर हुए जैसे शिवाजी। मैं इसके ऊपर एक और क्वेश्चन भी आएगा आपको आगे इस वीडियो में। गुरिल्ला वॉरफेयर, गुरिल्ला वॉरफेयर के बारे में आपने सुना है। गुरिल्ला वॉरफेयर एक खास तरह का लड़ने का तरीका होता है जिसमें छुप के वार किया जाता है। एक खास तकनीक अपनाई जाती है, जैसे छुप के वार करना, सरप्राइज अटैक करना, पहाड़ों के पीछे छुप के वार करना, पहाड़ों से तीर चलाना, छुप के पत्थरबाजी करना। ये एक बहुत ही अलग तरह का वॉरफेयर है। और ये डिज़ाइन किसने किया था? ये इसका सबसे पहले जो ये शुरू किया था, ये इसका पायोनियर कौन था? तो गुरिल्ला वॉरफेयर का जो सबसे पहले स्टार्ट किया था, यानी जो पायोनियर था, वो थे मलिक अंबर। तो ये क्वेश्चन में गलती होने के बहुत चांस हैं। ज़्यादातर लोग इसमें शिवाजी मार्क करते हैं, शिवाजी आंसर नहीं है। शिवाजी ने ऑफकोर्स शिवाजी ने भी ग्रेट मराठा किंगडम, इन्होंने भी गुरिल्ला वॉरफेयर किया था, लेकिन जो उसके संस्थापक थे वो थे मलिक अंबर। कोहिनूर का हीरा जो आज ब्रिटिशर्स के पास है, अंग्रेजों के पास है, भारत में कौन से थ्रोन पर था? कोहिनूर डायमंड जो था, जो शायद दुनिया का सबसे फेमस डायमंड है आज भी, ये भारत में कहाँ पे था? कौन से राज्य की थ्रोन, यानी कौन से राज्य की जो बैठने की कुर्सी है उसका सूचक था, उसका साइन था? गोलकोंडा, गोलकोंडा एक जगह है आंध्र प्रदेश में। कालाहांडी, कालाहांडी उड़ीसा में है। पन्ना या बीजापुर। कोहिनूर डायमंड था गोलकोंडा की शान, गोलकोंडा का जो वंश था, उस गोलकोंडा का जो थ्रोन था उसके अंदर था ये। गोलकोंडा आज आंध्र प्रदेश में है और आज भी यहाँ पे डायमंड्स के लिए फेमस है। ठीक उसी तरह जिस तरह कोलूर माइंस इन कर्नाटका, बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे इंडिया में डायमंड्स हैं। हम हालांकि हमारा देश डायमंड्स के मामले में बहुत पीछे है। दक्षिण अफ्रीका है जो नंबर वन है, वहाँ पे बहुत सारे माइंस हैं डायमंड्स के। तो कोहिनूर डायमंड गोलकोंडा। नेक्स्ट, बारह रूल, व्यवहार के बारह रूल जिनको नाम दिया गया दस्तूरुल अमल, ये कौन से मुगल शासक ने बनाए थे? आपको कैसे किसी से पेश आना है, आपका कंडक्ट, आपका बिहेवियर, उसके बारह रूल बनाए गए जिसका नाम रखा दस्तूर उल अमल। ये बनाए थे जहांगीर ने।
औरंगजेब की मृत्यु के बाद, after the death of Aurangzeb, कौन से मुगल राजा ने जजिया टैक्स को खत्म कर दिया? नाउ औरंगजेब का जो शासन था बहुत ही ज़्यादा क्रूर था, बहुत ही क्रूअल था और बहुत सारे तरह के टैक्स, बहुत सारे तरह के कर औरंगजेब ने लगा दिए थे, जैसे जजिया और बहुत सारे धर्म पार्शियल जो रिलीजियस थे, जैसे कुछ ऐसे टैक्स थे जो जिनमें जजिया था, जैसे जो नॉन मुस्लिम्स को नहीं, जो नॉन मुस्लिम्स के लिए था, मुस्लिम्स को ये टैक्स नहीं देना होता था, सिर्फ जो मुस्लिम नहीं थे उनके लिए था। तो इस तरह के बहुत सारे टैक्स लगाए थे औरंगजेब ने। तो इनमें से सबसे फेमस था जजिया टैक्स। जजिया टैक्स किस राजा ने खत्म कर दिया था? सो, जजिया टैक्स को जिस राजा ने खत्म किया उसका नाम था जहांदर शाह। ये उतने फेमस राजा नहीं है, औरंगजेब के बाद जितने भी राजा हुए या उनमें सिर्फ बहादुर शाह जफर जो आखिरी थे वही फेमस हैं। बीच में बहुत सारे राजा हुए, जब मुगल वंश को लगभग टूटते टूटने में सौ साल लग गए, उस वक्त बहुत सारे राजा आए लेकिन और गए, तो ये बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं बना पाए, इसीलिए ये इतने पॉपुलर नहीं है। पर ये नाम आपको याद रखना है, जजिया टैक्स को ख़त्म किया जहांदर शाह ने। नादिर शाह, नादिर शाह ने भारत पे आक्रमण कर दिया। तो ये आक्रमण जब किया था नादिर शाह ने, तो उस वक्त कौन से मुगल शासक का राज था भारत पर? नाउ नादिर शाह ने जब अटैक किया भारत पे, तो भारत पे मोहम्मद शाह का राज था। ये भी अगेन बहुत पॉपुलर मुगल राजा नहीं है, लेकिन इनका नाम आपको याद रखना है। इनमें से किस राजा ने शालीमार और निशांत गार्डन, शालीमार बाग, शालीमार गार्डन और निशात गार्डन कश्मीर के अंदर हैं दोनों, ये दिल्ली वाला शालीमार बाग नहीं है, शालीमार गार्डन और निशात गार्डन कश्मीर में उनकी नींव रखी, उनकी फाउंडेशन रखी। बेसिकली शालीमार और निशात गार्डन किसने बनवाए कश्मीर में? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या नूरजहां? सो इसका आंसर है Jahangir. He laid the foundation of Shalimar and Nishat garden. Again एक बहुत ही कंसेप्चुअल क्वेश्चन। इस्लाम के बहुत सारे ये संत हुए हैं, इनको बोलते थे चिश्ती सिलसिला। चिश्ती सिलसिला में सबसे पहले कौन आया, उसके बाद कौन आया, तो इन संतों के नाम पे, महान संतों के नाम पे नज़र डालते हैं। पहले हैं मोइनुद्दीन चिश्ती, बाबा फरीद, बख्तियार काकी और निज़ामुद्दीन औलिया। तो आपको ये बताना है इस सवाल में कि सबसे पहले कौन आया, उसके बाद कौन आया। नाउ अब आप ये जानते हैं कि जो चिश्ती है, चिश्ती आपने अजमेर में चिश्ती की दरगाह भी ज़रूर सुनी होगी।
जहाँ पे हर धर्म के लोग जाते हैं। ऐसा नहीं कि वहाँ सिर्फ इस्लाम के लोग जाते हैं। इसी तरह अगर आप दिल्ली में निज़ामुद्दीन रेलवे स्टेशन के पास देखें तो वहाँ निज़ामुद्दीन की दरगाह है, जहाँ भी हर धर्म के लोग जाते हैं। तो जो दरगाह है वो एक नेशनल इंटीग्रेशन का काम करते हैं, जहाँ पे हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई हर आदमी जाके, अ, माथा टेकता है, चद्दर चढ़ाता है। वहाँ पे हर आदमी, मतलब हर कोई अपनी अपनी फीलिंग शेयर करता है और बहुत ही पाक और पवित्र जगह मानी जाती है। तो चिश्ती की जो सिलसिला है उसमें सबसे पहले आए मोइनुद्दीन चिश्ती। मोइनुद्दीन चिश्ती को हम बोलते हैं ख्वाजा जी। आपने एक गाना भी सुना होगा, ख्वाजा मेरे ख्वाजा, तो वो मोइनुद्दीन चिश्ती की याद में है। ख्वाजा जी बोलते थे मोइनुद्दीन चिश्ती को। उसके बाद आए बख्तियार काकी, उसके बाद बाबा फरीद और फिर निज़ामुद्दीन औलिया। ये सारे के सारे महान संत हुए हैं और इनके बारे में कभी भी ज़रूर पढ़ना आप। निज़ामुद्दीन औलिया के बारे में भी आप ज़रूर पढ़ना। और इनकी एक बहुत ही फेमस शब्द है हुनूज़ दूर, हुनूज़ दिल्ली, दिल्ली दूरस्थ, यानी दिल्ली अभी बहुत दूर है। मैं, अ, एकदम श्योर नहीं हूँ, शायद एकदम एग्जैक्टली ऐसे थे, लेकिन ये शब्द इन्हीं के थे कि दिल्ली अभी दूर है। इसको हिंदी में बोलते हैं दिल्ली अभी दूर है। हो सकता है ये लिखने में कुछ मुझसे वो हुई हो, हुनूज़ दिल्ली दूरस्थ। तो हुनूज़ दिल्ली दूरस्थ के पीछे की कहानी आप ज़रूर पढ़ना, मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है इसके पीछे। अमीर खुसरो महान लेखक, महान, अ, स्कॉलर, महान विद्वान। अ, आज भी जो, अ, बहुत सारे सूफी सिंगर हैं वो अमीर खुसरो की लिखी हुई पंक्तियों पर गाना गाते हैं। तो अमीर खुसरो के टीचर कौन थे? सवाल है अमीर खुसरो के भी जो टीचर थे वो कौन थे? मोइनुद्दीन चिश्ती, बाबा फरीद, निज़ामुद्दीन औलिया या बख्तियार काकी। तो अमीर खुसरो के टीचर थे निज़ामुद्दीन औलिया, महान फकीर निज़ामुद्दीन औलिया। गुरु नानक जी के बाद सिख धर्म के इमीडिएट गुरु, इमीडिएट सक्सेसर कौन थे? गुरु नानक जी के बाद जो सिखों के, अ, नौ गुरु हुए हैं और दसवें हैं गुरु ग्रंथ साहिब। तो गुरु नानक जी के इमीडिएटली बाद कौन से गुरु आए? गुरु अंगद, गुरु अर्जुन, अ, गुरु अमरदास या गुरु रामदास। सो गुरु नानक जी के बाद गद्दी नशीन हुए गुरु अंगद जी। सूरदास, सूरदास ये किसके शिष्य थे? He was a disciple of which guru? Surdas वैसे खुद भी बहुत महान संत थे और सूरदास ने कृष्ण भगवान के ऊपर भी कुछ पंक्तियां लिखी हुई हैं। अ, सूरदास के गुरु कौन थे? रामानुजाचार्य, रामानंद, वल्लभाचार्य या ज्ञानेश्वर? रामानंद जो थे ये कबीर के गुरु थे और सूरदास के गुरु थे Vallabhacharya. So answer is C.
इनमें से किस रिफॉर्मर ने, यानी जो रिफॉर्मर होता है जो समाज में बदलाव लाता है, समाज को बेहतर बनाता है, उसके लिए कोशिश करता है, उसको बोलते हैं रिफॉर्मर। तो इनमें से किस रिफॉर्मर ने एक आत्मीय सभा बनाई? आत्मीय सभा किसने बनाई? राजा राम मोहन राय ने, ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने, अन्नी बसंत ने या लाला हरदयाल ने? देखिए, आत्मीय सभा जो थी ये सोशियो कल्चरल रिफॉर्म लाने के लिए थी बंगाल में, और सवाल से ही क्लियर हो जाना चाहिए बंगाल, तो इसमें कौन सा नाम आपको बंगाली लग रहा है वैसे? तो आंसर है राजा राम मोहन रॉय। रॉय रॉय हमेशा एक बंगाली सरनेम है। राजा राम मोहन रॉय ने भारत में सती प्रथा खत्म करी, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ब्रह्मो समाज की स्थापना भी इन्होंने की, ब्रह्मो समाज। इस इतना ही नहीं, ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने विधवाओं की दोबारा शादियां करवाने की प्रथा शुरू करी, ये भी बहुत ही महान रिफॉर्मर थे। अन्नी बसंत, अन्नी बसंत ने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसका नाम था थियोसॉफिकल सोसाइटी। थियोसॉफिकल सोसाइटी क्यों बनी थी? जब अंग्रेज भारत आए थे, अंग्रेजों का साम्राज्य जब अपनी चरम सीमा पर था, तब लोगों को, भारत के लोगों को ऐसा लगने लगा था कि हमारा खुद का कल्चर जो है वो बहुत ही ज़्यादा इन्फीरियर है। और तो अन्नी बसंत ने थियोसॉफिकल सोसाइटी इसलिए बनाई इंडियंस को ये बताने के लिए कि तुम्हारा जो कल्चर है वो किसी भी तरह से कम नहीं है। और हमारी गो बैक टू वेदास भी एक फिलॉसफी उस वक्त अपनाई गई थी। तो ये वो समय था जब भारत में हम दोबारा अपने आप को रिडिस्कवर कर रहे थे। और चौथा ऑप्शन है लाला हरदयाल। लाला हरदयाल ने एक पार्टी बनाई थी जिसका नाम था गदर पार्टी। गदर पार्टी बनाई थी इसलिए कि जो भारतीय बाहर थे देश के, वो किसी तरह देश में स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ पाएं, उसके लिए बनाई गई थी Ghadar party. So that's it, that's the part 2 of history questions. I hope, I hope, uh, आप ये questions बहुत ही सीरियसली फॉलो कर रहे हैं और मेरे को खुशी होगी अगर इनमें से exam में कोई भी सवाल रिपीट हो सके। अ, बहुत ही केयरफुल मॉनिटरिंग और इंस्पेक्शन के बाद मैंने ये सवाल इकट्ठे किए हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। वीडियो को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे आपको जो सब्सक्राइब बटन है इस पर क्लिक करना है। Exam सीज़न है तो बहुत सारे वीडियोस मैं अपलोड करूंगा और अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो एक तो हमें मोटिवेशन, एनकरेजमेंट मिलेगा और वीडियोस बनाने का, और दूसरा आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। So share this video with your friends. This video was brought to you by StudyIQ Coaching Institute and this is Doctor Gaurav Garg signing off. Thank you.